GS एक ऐसी चीज है जिसको बार बार पढ़ना पड़ेगा और बार बार पढ़ने से भी बार बार सुनना बेहतर है। बार बार पढ़ना, बार बार सुनना। जब आप रनिंग लगा रहे हैं, जब आप मस्ती के मूड में कान में लीड लगाई, मोबाइल में क्लास चलाई, सुनते जा रहे हैं, रनिंग लगाते जा रहे हैं, सुनते जा रहे हैं, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी सुनते जा रहे हैं, आप बार बार जब उस चीज को सुनते रहेंगे ना तो धीरे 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 वो आपकी परमानेंट मेमोरी में बेस्ड हो जाएगी। और यहां से मेरे बच्चे आप GS में अपने आप को एक मजबूत स्थिति की ओर लेकर जा रहे होंगे। GS में बहुत जरूरी है हम इस रूटीन को फॉलो करें। आज जो चीज हमने पढ़ी है पहले दिन, इसको दूसरे दिन भी पढ़ें, इसी को चौथे दिन भी पढ़ें, इसी को आठवें दिन भी पढ़ें, इसी को सोलहवें दिन भी पढ़ें, उसी चीज को, इसी को बत्तीसवें दिन भी पढ़ें, इसी को चौसठवें दिन भी पढ़ें। यह आपको एक बेसिक ग्राफ समझ में आ गया होगा। जब आपने मान लीजिए हिस्ट्री का पहला लेक्चर है, मैं एग्जांपल के तौर पे समझा रहा हूं, आज आपने उसे पढ़ा, अब मैं उसकी क्लास नोट्स भी आप लोगों को प्रोवाइड करा रहा हूं, इसको सुना, पढ़ा, अगले दिन फिर से इसी को पढ़िए, उसके बाद फिर चौथे दिन इसी चीज को पढ़िए, फिर आठवें दिन इसी चीज को पढ़िए, फिर सोलहवें दिन पढ़िए, फिर बत्तीसवें दिन पढ़िए, फिर चौसठवें दिन पढ़िए, और उसके बाद एक सौ अट्ठाईसवें दिन पढ़िए। ये कार्रवाई तब तक रहेगी जब तक आपका पेपर नहीं होगा। या मैं तो ये कहूंगा ये कार्रवाई तब तक जारी रहना चाहिए जब तक आपके अंदर का स्टूडेंट है, क्योंकि आपका अंतिम लक्ष्य है जीडी भी नहीं हो सकता है। आप हो सकता है और दूसरे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, हो सकता है कि आज आपके मन में जीडी है, लेकिन धीरे धीरे आपका लेवल बूस्ट होता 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 इतने स्ट्रांग बन गए हैं Careerwill से पढ़ते पढ़ते कि आप एक दिन टक्कर मारें सीजीएल इंस्पेक्टर को। आप बनना चाहें एसएससी के थ्रू ऑफिसर पोस्ट पे सिलेक्शन लेना चाहें, आप अपने स्टेट में सब इंस्पेक्टर की पोस्ट पे सिलेक्शन लेना चाहें, तो ये जितनी भी चीजें ये हूबहू वही काम आनी है। यहां मैं जो भी पढ़ा रहा हूं, मैं मैथ की बात करूं, GS की बात करूं, रीजनिंग की बात करूं, इंग्लिश हिंदी की बात करूं, ये वो चीजें हैं जो किसी भी एग्जाम की नींव है। अगर नींव मजबूत हो गई तो ऊपर इमारत बुलंद बनाई जा सकती है जिसे इजराइल भी नहीं गिरा पाएगा। क्या आप मेरी बात समझ पाए? दूसरा काम है कि आप क्लास नोट्स को जब फ्री दिखें तब बार बार पढ़ लीजिए, क्योंकि एक ही चीज को जब आप बार बार पढ़ेंगे तो पांचवी से छठी बार आपके साथ यह हालत होगी कि आप देख नहीं रहे होंगे लेकिन आप पढ़ रहे होंगे। आप विश्वास मानिए, हम पेज पढ़ने लग रहे हैं पहले दिन, दूसरे दिन, तीसरे दिन, चौथे दिन, पांचवें दिन, लेकिन पांचवें दिन के बाद क्या होगा कि आप जल्दी जल्दी से, आप आंखों से नहीं पढ़ रहे लेकिन दिमाग पढ़ रहा है, क्योंकि दिमाग को उस चीज की आदत हो चुकी है। इसलिए मेरे बच्चे माइंड को ट्रेंड करिए, है ना, इस सीक्वेंस को फॉलो करिए, बार बार सुनिए। और GS में एक और नुस्खा आपको दे रहा हूं, इसे कहते हैं डिस्कस करिए, डिस्कस करिए।
जितना ज़्यादा हो सके यार दोस्तों के साथ बैठ के डिस्कस करिए। जैसे मान लीजिए यश रावत सर ने आपको स्टेटिक जीके में कोई चीज़ पढ़ाई, राणा सर ने आपको हिस्ट्री पॉलिटी में कुछ पढ़ाया, जो चैप्टर पढ़ाया, दो तीन यार दोस्तों का ग्रुप बनाइए और कहिए कि भैया आज रनिंग लगाने के बाद या लाइब्रेरी में जाने के बाद या किसी भी समय पे हम डिस्कशन करेंगे। तुम मुझसे सवाल पूछो जो प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं, मैं जवाब दूँगा, मैं पूछूँगा तुम जवाब दो। मेरे बच्चे जितना डिस्कशन करोगे ना उतनी चीजें मजबूत होंगी। आज से कोशिश करिए डिस्कशन केवल और केवल GS का हो, क्योंकि ये बहुत मजबूत है।